प्रवरता निदेश शालाई की टीम ने 36 गड़ के तीन आईएस सही 16 कारोबारियों के ठीकानों पर लगातार दूसरे दिन भी जाच की रायपूर के देवेन नगर इस्तित ओफिसर्स कारोणी से आईएस समीर बिश्णोई और उनकी पतनी को ईडी की टीम पुछ ताश के लिए अपने साथ ले गई एक अन्य आईएस जैप्रकाश मौरिया को भी हिरासत में लिये जाने की खबर है वही रायगड कलेक्टर रानू साहू के घर को ईडी की टीम ने सील कर दिया है रानू अपने घर में नहीं थी बताया जा रहा है कि उनके वापस आने के वाद एक बार फिर एडी की टीम जाच करेगी एडी के उच्छ पदस्ते सूत्रों की माने तो अब तक सभी ठीकानों से जाच के दोरान दस करोड से ज्यादा नगदी और ज्वेले नी मिली है महा समुंद में एक कारोबारी की गारी से 6 करोड रुपए नगद बरामत किये गए हैं 36 गर में आई एस अपसरों के यहाँ एडी के छापों से हड़कम मचा हुआ है आला अधिकारियों ने बताया कि पूर्विधायक अग्नी चंद्राकर, कारोबारी सूर्कांतिवारी, बादल मकड, सन्नी, लूनिया, अजय नायडू के आवास पर जाच पूरी हो गई है बता जा रहा है कि कुछ कारोबारियों को पूछ ताज के लिए उपस्तित होने का एडी ने नोटिस दिया है कोईला कारोबार से जुड़े सुनी रगरवाल, शराब कारोबारी, प्रिंस, भाटिया की ठिकानों पर देर राद तक जाच चलती रही यहां से एडी की टीम को मनी लॉंडरिंग से जुड़े दस्तावेज मिले हैं कारोबारियों ने शेल कंपनी में निवेश दिखा कर करोडो रुपए की हेरा फेरी की है रायपूर के देवे नगर इस्तित ओफिसर्स कालोनी से आईएस समीर विश्णोई और उनकी पतनी को एडी की टीम पूछ ताज के लिए अपने साथ ले गई एक अने आईएस जैप्रकाश मौरिया को भी रासत में ली जाने की खबर है वही रायगर कलेक्टर रानी साहू के घर को एडी की टीम ने सील कर दिया है रानू अपने घर में नहीं थी बता जा रहा है कि उनके वापस आने के बाद एक बार फिर एडी की टीम जाच करेगी प्रदेश में एडी छापे को लेकर मुख्यमंदी भूपेश बगेल ने सवाल खड़ा कर दिया है मुख्यमंदी बगेल ने कहा कि एडी को बताना चाहिए कि किस अधिकारी और कारोबारी के पास से क्या-क्या मिला है एक-एक अधिकारी के यहां से क्या-क्या पकड़ा गया है यह बताएं बदनाम करने की कोशिश क्यों की जा रही है अगर पकड़ा गया है तो एजनसी का बयान सामने आना चाहिए आप देख रहे हैं तखल्यू